हेलो फ्रेंड्स, बायोलोजी मैगनिफाइड मदे तुम्चा खूब स्वागते, आज आपन रेस्पाइरेशन टोपिक शुरू करनारे, कुटला टोपिक बढानो रेस्पाइरेशन, आता बगा हाँ रेस्पाइरेशन टोपिक शुरू करताना, तैचा मदला जो पहिला इंट प्रडोक्शन, हाँ पार्ड मिया ता गेनारने, करन बालानो तो पार्ड खूब सुपा हे, तुम्ही इजीली जस्ट रेड जरी केला तरी तैचा मदले क्वेशन सुट्तिल, तैचा मदले भार भार तरे एक हादा क्वेशन कधी तरी विचार लागे रेसो, तुम्ही प्रडोक्शन विचार लाए, कदी कदी दोन सुधा विचार लेत, तुम्हाला एक व्यवस्तित साइकल केली पाई जया, आता भगा या साइकल मदे बार्याज दा, प्रोसेस सगला लक्षत रहती, रेक्षन लक्षत रहती, सगला जास्तो गोंदर कुट होतो बालनो एन्ज मुला ते एन्ज arm पाठत्च करेचनेद, तुम्हाला स्टे पस्कीन चार बाल्यास्ट भगाला नौ दाहा स्टेपस, या दाहा स्टेपस चीन नावाली कि तुम्हाला दाहा दया अंज एन्जाम सुधा लक्षत रहती, फक्त तुम्हाला 10 स्टेपस सिक्वेंशली लक्षत याचा जो सिक्वेंस है तो व्यवस्तित एक दाल अक्षाट टेवला तुम्ही ते उड़स पाट कराई जा बाकी चे सग्ड़ सोपाई ठीके माते सग्ड़या सोप्या पदतीने सग्ड़या स्टेप सग्ड़ये तुम्हे एंजैम्स आपन बगना रहोते व्यवस्तित अटा वेर नगहला होता अपन ग्लाइकोलिस स्टार्ट करुएत फर्स्ट मेजर प्रोसेस आपलेरा महीति है यहेचा मदली रेस्पाईरेशन मदली आणी ही कश्या है अन एरोबिक प्रोसेस है बगा एका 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 आता एवड़ास वर्ड वर्ती सुदा प्रश्ण तयार ह अललडी विचारोंगे ले अन एरोबिक प्रोसेस है मजे याचा मदे कूटा ही ओक्सीजन इंवल होनाा नाही ओक्सीजन चा कही सम्मंद येतने येवड़ातर अपलेरा रक्षतल आथा अथा हे साइटोपलाजम मदे होता इकूटा होता है साइटोपलाजम मदे महनुन आल पाईरवी प्रडुद्ट तर तेट त्यों अ कर्बेंड पर्डुद्ट तीन साइकल अप लेल दोन स्टेप मदद बगाईची पहिली स्टेप काया है मेजर स्टेप दोने तेतला पहिली आए प्रिपरेटरी आणि क्लिवेज अशे दोन मोलिकुल 3-3 कार्बनवाले काया होता अशे तेयार होता अधा है सग्रा साइकल बगने अगोदर, रेस्पारेशन टॉपिक बगने अगोदर, तुमाला या दोन गोष्टी इंचे खूब क्लारिफिकेशन पाई जाए, या दोन गोष्टी इत गोण्दर जाला, इलेक्ट्रोन ट्रांस्पोर्ट सिस्टिम तर कदी समझत ने, तुमाल अधिशन ओप ऑक्सिजन ये तर क्लियर जाला, एक तर लख्षत या दे कि हा दोनी प्रोसेस एक में कांचा अपोजिट है, तुमाला या चांदर बनता है, तो ऑक्सिडेशन मनझे अधिशन अप ऑक्सिजन क्यों हा, रिमोल ओप हाईडोजन जर होता से, तर ते याला आप तुमचे रिडख्षन अचनारे, मही तकाय बगितलो तो अधिशन अप ऑक्सिजन, मही तकाय अचनारे बादनो, रिमोल ओप ऑक्सिजन जरी, तुमी मतला तरी तुमाला रिडख्षन मनाईचा क्यों हा, याच अमधे काये हैं आरे, एडिशन अप हाईड्रोजन, एडिश आप लेला विवस्तित बगाईचे, इमां फ्रस्ट स्टेप कहा है संगा, आप लेला दोन स्टेप हैत, फर्स्ट फायु कहा है होती आपली ाई प्रिप्रिटरी फेज मत्य actress मधली पहीलि काई फोसपोरीलेशन मत्य Raid sub अपलेला महिते ग्लुकोज हार एक्लोज हार एसपायरेटरी सबस्त्रेट आई आपलेकड़ ग्लुकोज आदीप मलाकाए झेला इनार्गर रेंजिय कुलूरिण सेप्रे लुकोज वंझेट अर्बन ने आपीचेंज नेज हला कॉर्बन सेख्ष तक रहेला यहां अफ्टवर डाला कि फॉस्पोरीलेशन घ्रूप बांधियेक अटेंजी दे किलीगी रूप मेंगती अधिरा बाला कि बालाणगया घ्रू सेख्षाख्ष इनजाने अन्याम इन्यामेट अफ्टवर मेंगता सब्सक्राइब को फैक्टर वर्ती सुधा प्रशन आलाए तर तो लग्षाट ठेवा चे तीन चार ठीकानी को फैक्टर से व्यवस्तित लग्षाट ठेवा नेक्स्ट रता प्रोसेस बगाई चे प्लिला आईसोमराईजेशन आईसोमर मंजे कहा रहे फक्त स्ट्रोक्चर तर बदले रहे फार्मोला तर तोस रहाना रहे ग्लूकोस ुक्स फोस्पेट चा या जहाला फ्रुक्तोस । महलेगाँ खाटा या भ्छ्रूक रताления पेकारे बारनो इतर्शुधा काया है मोँ तुमसा मागनिशियम जो सेम मगाशी होता तो जकाया सनार है यह इतनम मादे नेक्स फोस्पोर्वेलेशन हो उन्हुट फोस्पोरेलेशन सेकेंड है कुना चो för Euabaish do पहीला ओल्रीडा अँल्रीडिंप सामव्या मा यहरह लगाई जाले की hep पहीला इरो नीक इतला कितिव्या कारोबने लाला पहीले है महांनने प्यूBA मालने पूल्यर्ग कार्बनों सेम रखेला भक्तो फोस्पेट ऐड जाला जाला दों पहला सावगेला होता ता पहले ला दग पहलेला आटनहा एंजायम बगाएचे अधा फोस्फो फ्रूक्तो कानेज इ를 होगाई फोस्फो ग्लूको कानेज इतर बरति बरबरणि Simpson ख्रुक्टो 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 ख् डाय हाइड्रोक्सी औस एसीटून फोस्पेट आनी फोस्पोग्लिसराल दियाइड ताया जाला ठीके अथा हे अल्डोलेज बागा तुम्ही 11 ला सग्रेंजाइम चे फंक्षन शिकला है अल्डोलेज काय करतास तो अल्वेज ब्रेक्डाउन चा काम करतास तो अल्वेज ते लोजिक इथा लगता है कुटलस पाट करावा लागत नहीं जर तुम्हें बेसिक क्लियर असेल तर माता मिलाले अपलेला हे दोग हे दोग हाँ एरो का इंडिकेट करतो है तर हे दोग इंटर कनवर्टी बलाए तमाज याचा कनवर्जन याचा मधे DHAP सा कनवर्जन फोस्पोग्लिसराल डिएड मादे हो शकता बरो बरकने मा आता इतुन फुर्चीजी प्रोसेस हाई कुटल तुमछी ओक्सिडेटिवानी पे आउफेस त्याचा मधे फक्त तुमचा फोस्पोग्लिसराल डिएड अचा हो शकतो इंक्लूड होत दो कि मा त्याचा मधे तो जातो बरो बरकने माई हाँ DHAP सा काई कारें चेतर हां ओलेडी इंटर कनवर्टी बले में याचा कनवर्जन याचा मधे होना राने अपलि लाकाय मेना रहें दोन मोलेकुल को ना चे फोस्पोग्लिसराल डिएड चे अनि याचा सथी आइसोमराइजेशन जाला ना स्ट्रॉक्चर तर तर तेस अए बरो बर याचा मधे कनवर्जन जाला बगा इंजाइम का है फोस्पो ट्रायोज आ प्रस्ट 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 प्रोसेस प्रस्ट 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 पोगलिसरिक एसेड रहेला बगा आनि त्याच बरोबर याच्चा मदे का होता है फोस्पोरलेशन में जो दोन फोस्पेट कुटले इनोर्गनिक फोस्पेट येचा मदे आड़ होतात् कोना इत्त सोर्स फोस्पेट चा आता ही गोश्ट इत लक्षाट्थे वाइची या दो दोन जालेत महनुं आणि कित्वा करबनला पहिलीयानी तिसरीया महनुं 1,3 डायफोस्पो ग्लिसरिक ईसीड कारबन नंबर चेज जालेला नहीं हाइद्रोजन रिमोउ जालेक फोस्पेट जाले कारबन इमीं मोनों दोन मोलिकुल कुणा ची म biscuit अले हैही सँगल दोन-दोनो आहियाचे एंजाएं फोस्पो-ग्लिसराल दिहाईड डीहाइड डीहाइड्रोजिनेज इन फोस्पो-ग्लिसराल डीहाइड डीहाइड्रोजिनेज आणि में आला है आपलेला काई 1-3-diphosphoglyceric acid आता याच्छो काई होता ही था ATP generation first बरोबर ATP generation first ही कितवी तुमची प्रोसेसे 7th step आहे आता ATP generation मदे आपलेला काई बगाएचे 1-3-diphosphoglyceric acid चा काई होता है 3-phosphoglyceric acid याचा आरत एक phosphate group निगुन गिला आनि एक phosphate molecule जो निगुन गिला तो कुनी घतला ADP न आनि तायार काई जाला ATP इता काई जाला ATP generation आनि इता एंजाइम काई लग्षाट्ट है वाचे phosphoglycerokinase काई लग्षा अठे होला तुम्ही phosphoglycerokinase आता kinase आपन काई बगिदला होता इन और्गेनिक phosphate शी रिलेटेड काई जाला काई जाला काई जाला काई लग्षाट्ट है तर याचा मदन आपलेला काई मेला 3-phosphoglycerok acid याचार ता पहिले नंबर चा कारबन चा phosphate group निगून गेला आता राइला 3-phosphoglycerok acid आता याचो काई होते है shifting of phosphate मज़े simply shifting मज़े काई होता isomerization होता बगा shifting होते है मज़े थोड़ा सा काई होनारे formula तोसरानार structure change होनारे मज़े isomerization जाला आइसोमराइजेशन मज़े shifting है है लक्षा ठेवा आता इथा काई होते है 2-phosphoglycerok acid 2-phosphoglycerok acid 3-2 होते है मज़े तीसरा नमबर चा कारबनला जो phosphate ग्रूप आटे चाहे तो रिमो होता आणि कितवया नमबर चा कारबनला जातो है तो दूसरा नमबर चा कारबनला जातो है आणि इथा एंजाइम का है 1-phosphoglyceromutage mutations घला isomarization घला असे तो रिलक्षाट्ट्रे वा mutation मदे minor change होतमा mutation isomarization थोड़ी शी लिंक लाबा है थोड़ो अशर दिफरंट है 2-phosphoglycer carbon úte अनि मैं आला dau der two phosphoglycerik acid या चाहे होना रे बाइनおता मजे वाट्र मोलीकुल निघून जातो फॉस्पो ग्लिसरीक एसिट मदुन वाट्र मोलीकुल निघून गेलाने अंतर तुम्चा काया होतो है फॉस्पो इनॉल्पफपलुamok लुम्हें प्रेशंट बेखके फोस्पोेड फोस्पोइनल पाइरुविक अइसेड ठीके आता याचा काये लुट्पी जनरेशन सेकेंड मजे फोस्पेट गूरुपन या अन्यों भॉस्पोएनोल पारुविक एसिड में। थो फोस्पेट निकून गेला अहिसा है पार्भन नंबर कार्भन नंबर सेम है सब्सक्त नायद नायद काई शाजा है आप लेला कायम ऑते से माच खाइबूर्पेट नायद ऐखेला कार्बन नंबर 3 पाइरुवेट मंजेज पाइरुवेक एसीड आहे तुम्चा आई होग तुम्हाला व्यावस्तित रियाक्षन किवा तुम्हा अपली साइकल व्यावस्तित समझ ले सेल एंजाइम सा गोंधर सुधा तुम्हा क्लियर जाला सेल आता अपने ये चावर चे सण अथार्ण साइल एक आता व्यारा शाईल निए लोजीकली येशा पने एंजाइम से ट्रिक सांगित या प्रामाने कशर्णका घ्रिक्ष थेवाय जंबात रुटोस jm क्श्ध पाइर। सकाँ जाले, fructose 16-diphosphate, माझे काँ जाले, simply एक अनोर्गनिक phosphate एड़ जाला, कि आस्ता बाद नो काईनेज अस्ता, लोजिकली लक्षा ठेवा, कुना चा जाले, fructose चा जाले, अनि माझे काई आये, फस्पो फ्रुक्टो काईनेज असा सुदा लक्षा तिल बरो बहरेकना है में कुट दिस्ते तुम्माला फस्पो ग्लीसरो आता ये चामाधे कुट ग्लीसरो ग्लीसराल दिस्ते का माज़ ऐपस प्शिन कैंसल ज़ाला अल्डोलेजचा काई सांगीत लोतो अल्वेज काये करता ते ब्रेकडाउन करता खलिवेज करता मझे हाई इलिमेट जाला इनुलेज काई करना रहे तुम्छे इनुलेज आपन कुट बगित लोतो दी हाइडरेशन मदे बगित लेला मझे हासुदा कैंसल जाला आणि नावा प्रामनेज जेशी आपन ही ट्रिक सांगित ली बगा हे लक्षट ठेवा सगया गोश्टी पूरुना रेस्पारेशन चा सग्ड़ा तुम्हाला साइकल्स मदे हे लक्षटी इलकिवा वा परता इल तर फॉस्पो फ्रुक्टो काइनेज इनार्गनिक बढ़ दी तुम्हा करेक्ट आहे बगा असुलक्षट्ठे होता है ते बगा मग प्रश्ण सोपे जाले काई आ ट्रिक नी ओवियसली सोपे जाले सग्डे तुम्हाला तर्शे सोडवाई चे माहे काई तब फॉस्पेट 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 चा काई डाइफॉस्पेट फॉस्पेट है फॉस्पेट ऐएच बिएज य्झा न्यिम जोण फ्रृ। याच्या वड़ी आपन माघशिव सुदा बगितले कि याच्या कायास तो को एन्ज हैं किवा को फैक्टर कायास तो मैंगनेशियूम प्लस प्लस स्याच्या वड़ी आपन माघशियूम प्लस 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 हेका याँ रहे चामादे को फैक्टर याँ तर हे फस्वाएशटी दिले तत्ती थव्य वस्ति तुम्ही केयर घ्याची आथा नेक्स्ट क्वेश्चन बगो याथा आपन उर लेले अल्टा नेक्स क्वेशन सोप पे आहे ते व्लेज क्वेशन्स ट्रिकी आहे 2007-2009 पंशं नमी गये थे क्वेशन्स का गये थे खूब ट्रिकी है तुम्ह आला वाद आयला उन्लाइनर असले तरीपन क्वेशन तुम्हाला एनालिसिस बेस्ट है तते भगु याथ the total number of ATP form directly in glycolysis याचा माधे तर काई डाउट ने हे दोन काई केले दतत, consume केले दतत हे दोन आनी हे दोन, चार काई तुम्चे होतत form होतत, हाथ तर स्टेट फ़र वोड याचा माधे confusion होने चा काई विशे ने जर तुम्हाला काई दिलासता ही तक consume दिलासता होतर तुम्चे दोन हाँ एंसर आलासता बड़ी तुम्हाला form विचार ले मुन एंसर नंबर ए तुम्चा करेक्टे ने रहे 8-10 याचा काई संबंधिया नहीं नेक्स्ट क्वेश्चन बगो याथ तका है हाउ मेनी ग्लुकोज मोलीकूल सार रिक्वाइड फॉर दा फॉर्मेशन ओप 52 पाईरुविक असिड मोलीकूल अट दी एंड अप ग्लाकॉलिसीज बगा अनलिसीज बेस्ट क्वेश्चन है अपले लाकाई में एते एक ग्लुकोज मोलीकूल जरा है याचा कई ग्लुकोज मोलीकूल मग दोनला डोन पार notorカ सिड साथी एक ग्लुकोज मोलीकूल तर फिप्ति-टू साथी कित असनार है डिवाइड बाए येट नहआ है तुम्चा किती ये नहीरे संगा 26 ये नहीरे में जे तर तुम्चा स्टेट फर्वर्ड जालका नाही थोड़सा ट्रिकी जालल डायरेक्टली वन चाने याचा काहीचा पन कसपन क्यालकुलेशन देतेली याचा अगेंस्ट उल्टा करों देतेली बगाँ सेटी 2010ցद मृटी Febru מא चेटी ये सुद लाख शाठ्थे वा प्राशना श Delhi वीचारली जाओ शक्तात नेक्सकेस खूब इंपोर्साइब किफिशा थोप इंपोर् rubbish हूब which of the following is not a phosphate donor in glycolysis phosphate donor विचार लाएं मैं आसांगा phosphoenol pyruvic acid phosphoenol pyruvic acid नी दिला करे एक phosphate दिला नी काई जाला ATP ताया जाला नी खाली pyruvate मज़े हातर आहे तुम्सा ATP obviously इथा दोनी टिका नी ATP नी phosphate दिला है मज़े हासुदा ATP donor आहे ते चंतर H3PO4 इथा दिलाएका अब व्यसा है oxidation and phosphorylation इता हे जे दोनी इन और्गनिक फॉस्पेट है ते H3PO4 नी दिले तमाज़े हासुदा है अथा NADP आहां कुटे तो करे ना है हां काया है सांगा NADP hydrogen acceptor आहे बगा इता कन प्यूजन हो शकता hydrogen acceptor है ना की phosphate donor option number correct answer तुमचा option number है ना है हाइक टास काई करतने phosphate देतने बाकी सग्ड़े फोस्पेट देता याला महनाईचा analysis best questions कि मा application best question आनि हे तुम्हाला जमले कि तुमसा score नक्की वाड़तो लास्ट question बगयात number of oxygen molecule utilized in glycolysis शुरुवा तिला सग्ड़ात पहलो sentence आपन बगिद लगता कि है अन एरोबिक प्रोसेस है काया है अन एरोबिक मैजे इत्था कुटा ही oxygen ये नार ना ही मैजे oxygen किती इटिलाइज जहले संगा तुमसे 0 नंबर जहले 24 सहा असला काही प्रकरने CET 2017 चा question है I hope सगे questions व्यावस्तित समझ लेस्तिल मला महीतिये जास्त लेक्चरस ठाकता आले नेत मला एक्चुलियामचा घरत function होता जरा लग ना है त्याच्छा मुड़ा थोड़ी शिदा हुपड तर लेक्चर जास्त अपलोड के करता आले नेत आनी मॉक्टेस सुधा अपली पेंडिंग आहे human health and disease वर्ती उध्यामात्र मिनक की मॉक्टेस घेन उध्यावस्तित प्रिपेर करा आज सुधा ती जमनार नहीं है टाइपिंग लाग तो यानी टाइपिंग लाई थकोनी नही तर चैनल अजस्ति जास्त शेर करा लाइक करा सब्सक्राइब करा थैंक यू